वेल्कम तो माई चैनल सिक्योर्टी कॉंसेप्ट यह हमारे स्टी एमल इंजेक्शिंस की सेकिन वीडियो है जिसमें हम कुछ लैप्स को डिसकस करेंगे तो मैं उसका लिंक वीडियो में डाल दूंगा तो आप वहां जाकर उसको देख सकते हैं आज की लैप्स के लिए मैं वास BWA का यूज करूंगा चलो फिर स्टार्ट करते हैं आज की लैप तो यह जो है वह आप स्टी डे का पेज है नहीं पहुत सारी आपको वन्निबिलिटी मिल जाएंगी प्रैक्टिस करने के लिए तो हम आज का यूज करेंगे HTML इंजेक्शन का तो मैं सबसे पहले आरी वन्निबिलिटी ले लेता हूं तो जैसे कि आप देख रहे हैं यह एक ब्लॉग है जहां पर हम अपने ब्लॉग को एड़ कर सकते हैं ठीक है तो नॉर्मली हम कैसे करेंगे तो मैं सेव करता हूं तो जो नॉर्मल ही होगा तो यह ब्लॉग इस टाइप जे सेव होगा अब हमने इसमें चेक करना है कि इस इंपूट फील्ड में HTML इंजेक्शन वल्निबिलिटी है या नहीं है तो इसके लिए मैं HTML के Tags यूशे कर देता हूं एक heading tag यूशे कर देता हूं एक underline tag यूशे कर देता हूं hello everyone my name is और इन टेक्स को में close कर देता हूं underline tag को close कर देता हूं और इसको save कर देता हूं तो यह देखिए यहां पर जो मैंने Tags यूशे किये थे वह यहां पर आ गया hello everyone में underline भी आ गया और यह heading बन गया इस तरह के आप चेक कर सकते हैं कि इसके सांथ में second देखता हूं injection का browser info देखते हैं ठीक है इस वाले जो जो लैब होगी उसमें आपको कोई input field नहीं दिख रहा हुगा जैसे कि आपको कोई input field नहीं दिया हुआ है तो हमें यह चेक करने के लिए हमें बब का यूज करना पड़ेगा में यह request intercept करने पड़ेगी तो हम बब को इंटरसेप्ट आउन कर देता हूं मैं refresh करता हूं तो request क्या intercept हो जाएगी तो आप हम देखते हैं कि कौन सी फिल्ड में यह जो user engine फिल्ड है पहले हम इसमें डालके देखते हैं कुछ भी है एच बन का यूज कर देता हूं मैं फिर से हेलो पहले हम इसको टेस्ट कर देता है हेलो है एच बन का लब इसको फारवड कर देता हूं request को कर देते हैं यह देखिया है यहाँ पर इस तरीके से आप यह वर्नेबलेटीज फाइंड आउट कर सकते हैं स्टेमें इंजेक्शन के तो यह भी एक्जाम्पर हो गया यह एक्जाम्पल था उसके डिगरी का था जाब हम हमें कोई इंपूट फिल्ड हमारे वेब पेज में नहीं मिलेगा तो हम हेडर्स की तरफ जाहेंगे स्टीटीप के दूसरा देखते हैं कोई कि देखे यह एक वेब पेज बना रखा है जहां पर हम होस्ट नेम या इपी डालके वह रिजॉल्व होगे हमको अगर हम बोस्टनेम डाली हो तो आईपी देदेगा और आईपी डाली हो तो फोस्टनेम देदेगा जो कि नॉर्मल यूज़ होता है डिनस का तो मैं यहां पर डालता हूं Google.com तो इसने में रखुए यहां पर Google.com का आईपी प्रोवाइड कर दिया अब मैं इसकी जगे यहां पर डालता हूं कोई भी एक पंटाइग यूज़ कर देते हैं इस इस मी यह दिया है रिजल्ट पर रिफ्लेक्ट हो गया है जो भी हमें हमने डाला था वो है हमें हमें यहां पर रिफ्लेक्ट हो गया है तो इस तरीके से आप कर सकते हैं HTML इंजेक्शन्स को फाइंड आउट कर सकते हैं तो आज हमने तीर लैप्स देखी थी इसकी सबसे पहले हमने सब्सक्राइब कर सकते हैं और इसको मैनिपलेट कर सकते हैं और दूसरी चीज में हमने देखा था कैसे हम किसी कामें कोई इंपुट नहीं मिला है तो हमें उसको इंटरसेप्ट करके हम कैसे चेक करेंगे कि यह जो फील्ड है वह वर्नेबल एस्टेमल के है या नहीं है तो तीसरा हमने चेक किया एक टी एनस लुक अप की हमने वेग पेज को देखा कि इसमें एस्टेमल इंजेक्शन वर्नेबलिटी है या नहीं है तो आज का लैब में ही अटनुट करता हूं थैंस पूर वौति एप्ट एड़ लुक टीए नहीं है जा सक्विट एफ लुक टीए लुक टीए लुक टीए अट्ट टीए टीए अट्सेट लुक टीए टीए यहाट टीए